सोया मिल्क प्रोसेसिंग बिजनस कैसे शुरू करें? अगर आप कोई नया बिजनस शुरू करने का प्लान कर रहे हैं, तो ये ख़वर आपके लिए हैं, क्योंकि आज हम आपको एक खास बिजनस प्लान के बारे में बता रहे हैं, जो बहुत कम इंविस्मेंट में शुरू किया जा सकता है। सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें लागत कितनी लगेगी सोया मिल्क मेकिंग यूनिट की कुल कॉस्ट लगभग 11-13 लाक रुपए है जिस पर बैंक से मुद्रा लोन लिया जा सकता है बैंक आपको 80% तक लोन दे रहा है और आपको लगभग 1.5 लाक से 2 लाक रुपए का इंतिजाम करना होगा कितनी जगा की आविशक्ता होगी? सोया मिल्क प्लांट लगाने के लिए सिर्फ 100 वर्ग मीटर जगा की ज़रूरत होती है इतनी जगा में सोया बीन प्रोसेसिंग यूनिट आसानी से लग जाएगी इस यूनिट में एक ग्राइंडर, प्रेशर कोकर, बॉयलर, फिल्टर प्रेस और एक टैंक होता है ट्रेनिंग कहां से ले? सोया में प्लांट लगाने के लिए NSIC के Technical Service Center में ट्रेनिंग ली जा सकती है ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपको सोया बीन से दूद, दही और पनीर बनाने से लेकर उसकी मार्केटिंग तक के बारे में बताया जाता है कैसे बनता है दूद? सोया बीन से दूद बनाने के लिए सबसे पहले सोया बीन को 5-6 घंटे तक गरम पानी में भिगो कर रखना होता है इसके बाद सोया बीन को गरम पानी से निकाल कर 10-12 घंटे के लिए ठंडे तापमान पर रखा जाता है और फिर सोयापीन को कोकिंग मशीन में रखकर तेज गर्म किया जाता है और वहाँ से दूद निकलता है इस दूद को पैक करके बाजार में बेचा जा सकता है सोयापीन से तीन गुना अधिक नॉमल पानी में सोयापीन सीट को 4-6 घंडे तक गर्म तापमान में डब्बे में भिगोना होगा इसके बाद 8-12 घंडे तक थंडे तापमान में रखना होगा फिर भीके हुए सोयापीन को एक ग्राइंडर और कोकिंग मशीन में 120 डिग्री त आपमान में 10 मिनट तक रखें इसके बाद आप आउटलेट वॉल को खोल कर दूद को अपने हिसाब से पैक कर सकते हैं कमाई कितनी होगी बाजार में सोया मिल्क लगवग 30 रुपे लीटर के हिसाब से बिगता है इस तरहे आप रोसाना सोया मिल्क तयार करके अच्छी आई लाखो रुपे की हो सकती है तो ये थी सोया मिल्क प्रोसेसिंग बिजनस की पूरी जानकारी अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और यसी और बिजनस आइडियाज के लिए हमें कॉमेंट करके जरूर बताए ओकी क्रेडिट बिजनस ओकी है